Hello everyone, ZN classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं BSc part one, BSc 1st year का जूलॉजी का पहला पेपर जो कि है लोअर नॉन कार्डेटा यानी प्रोटोजोआ और हेलमिन्थीस की आज हम बात करेंगे इस पेपर में। ये 2020 में आया था, एक मॉडल पेपर है। तो आइए देखते हैं इस पेपर में 33 नंबर का पेपर रहेगा जिसके लिए आपको 3 घंटे का समय मिलेगा। ये जो है उसमें बहुत सारे सेक्शंस दे रखे होंगे, जैसे सेक्शन ए खंड आ, यहाँ पर आपको लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस मिलेंगे। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हर क्वेश्चन 6 नंबर का रहेगा। आपको कोई भी यहाँ पर जो 3 क्वेश्चन मतलब ऑप्शंस में क्वेश्चन होंगे, मगर आपको 3 क्वेश्चन सभी करने होंगे। देखिए किस तरीके से क्वेश्चन आएगा। पहला क्वेश्चन देखते हैं, explain the structure of Euglena. Euglena की संरचना का वर्णन कीजिए। यहाँ पर आपको यूग्लीना की संरचना बनाना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको जरूर पढ़ के जाइए। अब देखिए साथ में अथवा में क्वेश्चन दे रखा होगा, define the protozoa, describe the general characters of phylum protozoa. Protozoa की परिभाषा दीजिए, प्रोटोजोआ संघ के प्रमुख लक्षणों का वर्णन कीजिए। अब यहाँ पर इन दोनों में से कोई एक आपको क्वेश्चन सॉल्व आउट करना होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की ओर, जो कि है describe canal system in Sycon and physiological importance. Sycon की नाल प्रणाली की संरचना व इसकी कार्यकी महत्व का वर्णन कीजिए, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसके साथ में आ जाता है अथवा में क्वेश्चन, फैसिओला हेपेटिका के पाचन तंत्र का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट आ जाता है प्रश्न नंबर तीसरा, ओवेलिया के जीवन वर्त की संरचना का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना ओवेलिया वाला। साथ में है अथवा में क्वेश्चन दे रखा है टीनिया सोलियम के उत्सर्जन तंत्र का वर्णन कीजिए। टीनिया सोलियम से एक क्वेश्चन जरूर आएगा। इसके साथ चलते हैं सेक्शन बी की ओर, यानी खंड बा, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस रहेंगे, लघु उत्तरीय प्रश्न, जो कि हर क्वेश्चन आपको 2 नंबर का रहेगा। 2 नंबर एक क्वेश्चन के लिए मिलेंगे। कोई भी 5 क्वेश्चन आपको सॉल्व आउट करने होंगे 100 शब्दों के अंदर। जैसे कि पहला क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है पैरामीशियम के अनुप्रस्थ द्विखंडन क्या है, ये आपको बताना है, ठीक है, एक टॉपिक दे रखा है। नेक्स्ट है प्रमोचन, नेक्स्ट है उसके बाद में परिपक्व देह खंड, रेडिया लार्वा क्या होता है, पीतक ग्रंथि, ओरेलिया का जठरवाही नाल तंत्र, नेक्स्ट है गोनिज्म। नेक्स्ट आएगा जो आठवां क्वेश्चन रहेगा इसका, एंडोमिक्सिस प्रकार का प्रजनन। ये क्वेश्चन है, इसमें से कोई भी 5 आपको करने होंगे, प्रत्येक आपको 2 नंबर देख के जाएगा, इसलिए ये सेक्शन आपका 10 नंबर का हो जाएगा। आ जाते हैं सेक्शन सी खंडशा की और, जो कि आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेगा, यानी वस्तुनिष्ठ बहुविकल्पिक प्रश्न। हर क्वेश्चन 1 नंबर का रहेगा, ये मैं आपको सॉल्व आउट भी करा देता हूँ। यदि आप चाहते हैं मैं इसका सोल्यूशन प्रोवाइड करूं तो आप मुझे कमेंट करिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं इनका आंसर भी प्रोवाइड कर दूंगा। जैसे कि पहला क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है, क्लासीफाई Classification of phylum Porifera is based on canal system, spicules, shapes of choanocytes, ascocytes. तो इसका हिंदी में भी देख लेते हैं, फिर मैं आपका इसका आंसर भी प्रोवाइड करता हूं, बताता हूं। वर्ग पोरीफेरा का वर्गीकरण किस आधार पर किया गया है? नाल तंत्र, कटिकाएं, कोइनोसाइट की आकृति, एस्कोसाइट। तो इसका सही आंसर है कटिकाएं। कटिकाएं के आधार पर पोरीफेरा संघ का आधार का वर्गीकरण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है second, excretory organs of Taenia solium. Excretory organs Taenia solium में कौन से हैं? इसके ऑप्शन है वृक्क, लौह कोशिकाएं, मालपीगी पिंड, ग्रीन ग्रंथि। इसका सही आंसर है मालपीजियन पिंड जो है वो ठीक आंसर है। नेक्स्ट है which order of protozoa is fully parasitic. आपको पैरासिटिक बताना है, यानी कि बात कर रहे हैं प्रोटोजोआ संघ का कौन पूर्णता परजीवी है। इसके ऑप्शन है सीलिएटा, मैस्टिगोफोरा, स्पोरोजोरा, सार्कोडाइना। और इसका सही आंसर है सावाला स्पोरोजोआ। नेक्स्ट आ जाता है पैरामीशियम में सुरक्षा के लिए अंगक होते हैं। पैरामीशियम की सुरक्षा के लिए कौन से अंगक हैं? इसके ऑप्शन से आपके निमेटोसिस्ट, ओसिस्ट, स्पोरोसिस्ट, ट्राइकोसिस्ट। और इसका सही आंसर है ट्राइकोसिस्ट। और फिर चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन रहेगा प्लेटीहेलमिन्थेस आर जनरली कॉल्ड। प्लेटीहेलमिन्थ को हेलमिन्थीज जो है बहुधता क्या कहलाए जाते हैं? गोल कृमि, चपटे कृमि, जलमय कृमि या अंध कृमि। और इसका सही आंसर है चपटे कृमि, यानी फ्लैट वॉर्म्स के नाम से प्लेटीहेलमिन्थीज जाने जाते हैं। मुझे उम्मीद है आपकी वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।